हेलो फ्रेंड्स, Allmartz में आपका स्वागत है। मेरा चैनल उन लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल है दोस्तों जो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं या फिर इन्वेस्टमेंट शुरू करने की सोच रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर से दबाइएगा, जिससे आपको लेटेस्ट कंपनीज के वीडियोस की जानकारी सबसे पहले मिल सके। आज की कंपनी का नाम है wabco India. wabco India का पुराना नाम wabco-TVS (INDIA) था। ये कंपनी Joint venture के तौर पर बनाई गई थी, जिसमें TVS Group और WABCO Holdings Inc की पार्टनरशिप थी। यह कंपनी डिज़ाइन से लेकर मैन्युफैक्चरिंग तक करती है अपने प्रोडक्ट्स की। इनके प्रोडक्ट्स में Conventional braking products आ गया, Advanced braking systems आ गया और other related air assisted products और सिस्टम्स भी शामिल है। यह अपने प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग भी करता है। इंडियन कमर्शियल व्हीकल मार्केट में इसका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क काफ़ी स्ट्रांग है। इस कंपनी के पांच वर्ल्ड क्लास मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ पूरे इंडिया में फैले हुए हैं, जैसे कि एप्लीकेशन इंजीनियरिंग सेंटर जो पुणे में है, technology centre and vehicles testing facility जो चेन्नई में है, और भी इंडिया के डिफरेंट पार्ट्स में इसके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है। यह कंपनी कमर्शियल व्हीकल के लिए air assisted and air brake systems manufacture करने में एक्सपर्ट है इंडिया में। अपने कस्टमर्स के सेटिस्फैक्शन के लिए जो कमिटमेंट्स किए इस कंपनी ने, उसे अच्छे से पूरा कर रही है। 85% से भी ज़्यादा शेयर्स ऑफ बिजनेस को अचीव किया है ओई ओरिजिनल इक्विपमेंट्स के सेगमेंट में, और मार्केट शेयर में 75% से भी ज़्यादा अचीव किया है। ये company global commercial vehicle industries के लिए लीडिंग प्रोवाइडर है, जो इलेक्ट्रॉनिक ब्रेकिंग हो गया, स्टेबिलिटी हो गया, सस्पेंशन और ट्रांसमिशन कंट्रोल सिस्टम्स को प्रोवाइड करती है। अपने intensive R and D facilities and high quality standards की वजह से इसके प्रोडक्ट्स ग्लोबल मार्केट में एक्सेप्ट किए जाते हैं। आज के समय में इसका export network Australia, Malaysia, UK, Singapore, South Asia, North America, Venezuela और मिडिल ईस्ट के एरियाज में फैले हुए हैं। इस कंपनी के प्रोडक्ट्स की लिस्ट देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले से ही बताया था, ये कंपनी लीडिंग प्रोवाइडर है एयर ब्रेक एक्चुएशन सिस्टम का। ऑटोमेटिक स्लैक एडजस्टर्स भी बनाता है, एक्चुएटर्स भी आ गया प्रोडक्ट्स में, ब्रेक चैम्बर्स वेल्व्स हो गया, ड्राइंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन यूनिट हो गया, एयर कंप्रेसर हो गया, advance braking system and air suspension भी मैन्युफैक्चर करता है। इस कंपनी के प्रोडक्ट्स बड़े-बड़े व्हीकल्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज में सप्लाई किए जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से कंपनीज है। अशोक लीलैंड हो गया, टाटा मोटर्स हो गया, व्हीकल फैक्ट्री हो गया जबलपुर में हो गया, भारत अर्थ मूवर्स हो गया, टेफ हो गया, वॉल्वो हो गया, शटलेज हो गया, कैटरपिलर हो गया, आयशर मोटर्स हो गया, स्वराज माजदा हो गया, फोर्स मोटर्स हो गया, महिंद्रा एंड महिंद्रा हो गया, टाटा क्यूमिन्स हो गया, इंजन्स का हो गया, और भी बहुत सारी कंपनीज है जिनको ये प्रोडक्ट सप्लाई करता है। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन से अवार्ड्स इस कंपनी ने जीते हैं। 2013 में wabco ने चाइना में 15 अवार्ड जीते थे अपने commitment to innovation, customer services और मैन्युफैक्चरिंग एक्सीलेंस के लिए। 2014 में इसके प्रोडक्ट्स चाइना में काफ़ी सक्सेसफुल थे, जिसकी वजह से wabco के एशिया रीजन के प्रेसिडेंट का नाम चाइना की इकोनॉमी के टॉप 100 न्यू लीडर्स की लिस्ट में आया था। 2003 में ACMA गोल्ड ट्रॉफी भी जीत चुका है फॉर मैन्युफैक्चरिंग एक्सीलेंस के लिए। ये सेकंड कंपनी है आउटसाइड जापान जिसने जीता है जापान क्वालिटी मेडल, जो कि 2002 में जीता था। 2014 में इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर मैगजीन में इसके सीईओ का रैंक टॉप थ्री के अंदर था। 2014-15 में डेमलर इंडिया का इनोवेशन अवार्ड भी जीत चुका है ये कंपनी और अशोक लीलैंड का best in class performance in quality का अवार्ड भी जीता है 2014-15 में। उसी साल टाटा मोटर्स की तरफ से सप्लायर ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता है इसने और वॉल्वो ईचर की तरफ से ओवरऑल कॉस्ट एक्सेलेंस का अवार्ड जीता है 2015 में। तो चलिए फ्रेंड्स, कौन कौन से इसने माइलस्टोन क्रिएट किए वो देखते हैं। 2012 में wabco ने सेकंड प्लांट को एस्टेब्लिश किया था एट SAG, जो कि महिंद्रा वर्ल्ड सिटी के चेन्नई में है। और उसी साल 2012 में ही पंतनगर, जो कि उत्तराखंड में, वहाँ पे भी एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोला है। 2009 में wabco ने मेजोरिटी ओनरशिप ले लिया wabco-TVS से और उस समय इसका नाम wabco India Ltd हो गया। 2007 में जमशेदपुर झारखंड में अपने न्यू प्लांट में प्रोडक्शन स्टार्ट किया। 2005 में wabco ने सॉफ्टवेयर डिज़ाइन सेंटर स्टैब्लिश किया जो कि चेन्नई में है। 2004 में इसने अपने नए प्लांट में प्रोडक्शन को स्टार्ट किया जो कि एम्बेटोर चेन्नई में है। 2000 में ABS को लॉन्च किया है। ABS का full form anti braking system होता है। 1998 में डीमिंग प्राइज जीतने वाला ये फर्स्ट कंपनी है। 1987 में वैक्यूम प्रोडक्ट्स का मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हुआ था और 1982 में डुअल ब्रेक सिस्टम का प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ था। 1962 में इस्टेब्लिश हुआ था as a joint venture with Clayton Devendra. So friends, चलिए देखते हैं इसके पैरामीटर्स क्या बताते हैं हमें। नंबर ऑफ शेयर्स 1.90 करोड़ पे है, जिसमें से पीई रेशियो 127.56 है और पीबी रेशियो 4.98 पे है। फेस वैल्यू इसका फाइव रुपीज़ पे है। डिविडेंड यील्ड परसेंटेज 0.2% पे है, ऑलमोस्ट जीरो के बराबर बोल सकते हैं। बुक वैल्यू इसका 999.24 रुपीज़ पे अभी और कैश इसके पास अवेलेबल 461.19 करोड़ का कैश है। डेप्ट इसका बहुत ही अच्छा है, जीरो करोड़ पे अभी। और ईपीएस हो गया आपका अर्निंग पर शेयर 38.98 रुपीज़ पे अभी। सेल्स ग्रोथ अभी निगेटिव गया है minus thirty two point three nine percent पे और प्रॉफिट ग्रोथ इसमें 8.23% का दिखा रहा है अभी। आरओई इसका 8.64% पे एंड आरओसीई हो गया 12.26% पे। वीडियो में अभी तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ SUBSCRIBE My CHANNEL. आपके एक लाइक और सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करती है कि मैं और भी अच्छे अच्छे स्टॉक्स आपके लिए ढूंढ कर ला सकूं। सो फ्रेंड्स, अब आप इस कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छी तरह से जान चुके हैं और पैरामीटर्स को भी हमने देख लिया है। तो अब देखते हैं इसका शेयर मार्केट में क्या हाल चाल चल रहा है। तो इसके लिए हम लोग चलते हैं दोस्तों मनी कंट्रोल पे।
जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है एनएसई लाइव में 4969.35 पे चल रहा है अभी और बीएसई में 4972 पे चल रहा है अभी। वॉल्यूम की बात करें तो काफ़ी कम है यहाँ पे, 1947 के अप्रॉक्स में अभी अवेलेबल है और बीएसई में तो उससे भी कम है, 256 पे अवेलेबल अभी दिखा रहा है यहाँ पे। 52 वीक हाई एंड लो देखा जाए तो देख सकते हैं 4902.75 का लो दिया है इसने और 7622.95 का हाई बनाया है इसने। तो चलिए चार्ट देखते हैं हम लोग इसका। जब लॉकडाउन लगा था उस समय भी इसका प्राइस 5433.90 रुपीज़ पे था और उससे भी नीचे अभी पहुंच गया है प्राइस, देख सकते हैं काफ़ी नीचे है। तो ओवरऑल देखा जाए तो अभी अच्छा चांस है बाई करने का इसका। इसका परफॉर्मेंस देख सकते हैं आप 6000 7000 के अप्रॉक्स में रहता है ज़्यादातर इसका प्राइस। जैसा कि ओवरऑल देख सकते हैं काफ़ी नीचे से ऊपर तक ये उठा है इसका प्राइस। एक टाइम था कि इसका प्राइस 200, 300, 400, 500 के अप्रॉक्स में चला करता था और आज देखती है 4000, 5000, 6000, 7000 के अप्रॉक्स में चलता है। इसने अभी तक का हाई 8537 रुपीज़ पे दिया है जो कि 24 जनवरी 2018 को हुआ था। तो कंपनी फंडामेंटली वाइज काफ़ी स्ट्रांग है, लेकिन अभी इसका प्राइस काफ़ी गिर गया है, तो इस देखना पड़ेगा कि क्या फाइनेंशियल्स अभी गड़बड़ हुआ है इसमें। जैसा कि यहाँ आपको पता चल रहा है सितंबर 2019 में 446 करोड़ का सेल्स किया है इसने और 33 करोड़ का इसका नेट प्रॉफिट है। वहीं दिसंबर 2019 में 440 का सेल्स है इसमें और 38 का प्रॉफिट है। मार्च में हो गया 404 का और नेट प्रॉफिट 31 का दिखा रहा है यहाँ पे। जून में देख सकते हैं काफ़ी कम हो गया सेल्स, 165 करोड़ का सेल्स हुआ और नेट प्रॉफिट ऑलमोस्ट निगेटिव में चला गया, माइनस थर्टी वन का दिखा रहा है। तो यही मेन कारण है कि अभी इसका शेयर प्राइस काफ़ी डाउन है इसका में। तो फाइनेंशियल देख के आपको पता चल ही रहा होगा कि इसका शेयर प्राइस क्यों इतना नीचे गिरा हुआ है अभी। फिर देख सकते हैं सितंबर में इसने कम बैक किया है, 418 का सेल्स दिया है इसने और 35 करोड़ का नेट प्रॉफिट है इसमें है। तो कम बैक हो रही है तो बहुत जल्दी इसका प्राइस करेक्ट होने वाला है मुझे लगता है। तो चलिए शेयर होल्डिंग्स पैटर्न देखते हैं इसका। जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग 93.10% पे है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। देख सकते हैं यहाँ पे म्यूचुअल फंड होल्डिंग 0.09% है, ज़्यादा नहीं है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग हो गया 0.14% पे है और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग 0.23% पे है, जिसमें से आपका अदर पार्टीज हो गया 6.51% पे दिखा रहा है। इसमें देखने वाली ये बात है कि टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग बहुत ही ज़्यादा है और ये देख सकते हैं टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग किस तरह से बदल रहा है। 74.99% पे कांस्टेंट चल रहा था और सेल्स जैसे ही इंप्रूव हुआ है तो 93.10% पे इंक्रीज कर दिया गया है। बात करें इसके इंट्रिंसिक वैल्यू की तो यहाँ पे दिखा रहा है कि current price is more than the intrinsic value है, लेकिन मेरे हिसाब से अभी करंट प्राइस बहुत ही लेस है इंट्रिंसिक वैल्यू से, क्योंकि सेल्स में अच्छा खासा ग्रोथ हुआ अभी। और रिटर्न वर्सेस एफडी में आप देख सकते हैं गुड टू रिटर्न दिखाया जा रहा है यहाँ पे। डिविडेंड रिटर्न काफ़ी अट्रैक्टिव नहीं है इसमें बोल सकते हैं। एंट्री पॉइंट अभी गुड टू कंसीडर किया जा सकता है और नो रेड फ्लैग जोन में भी ये कंपनी आ रही है। तो ओवरऑल देखा जाए तो फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग है। पिछले तीन क्वार्टर में इसने काफ़ी बैड परफॉर्मेंस दिया है, इसके कारण से इसका सेल्स और नेट प्रॉफिट कम हुआ था, लेकिन फिर सितंबर में देख सकते हैं काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट इसने दिखाया है। तो अपना प्राइस बहुत जल्दी करेक्ट करने वाला मुझे ऐसा लगता है। कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने से पहले खुद भी रिसर्च कीजिएगा या तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, जाने से पहले लाइक शेयर एंड कमेंट के साथ फॉलो जरूर करें चैनल को।